जय हिंद एवरीवन, मेरा नाम है Aditya Dubey, head of department Centurion Defence Academy. So students, आप एनडीए एग्जाम के बहुत ही क्लोज हैं और इस समय अक्सर एक पॉइंट आता है मन में, एक थॉट आता है कि हम ऐसे कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ लें जिससे कि हमारी एनडीए इंग्लिश की तैयारी पूरी हो जाए। 50 नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं, 4 मार्क्स का एक क्वेश्चन है, अच्छा सा कवरेज है 200 मार्क्स का। सो ऑब्वियसली एक स्ट्रैटेजिक तरीके से अगर आप तैयारी कर चुके हैं या कर रहे हैं तो उसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में पूरी जानकारी लीजिए। सो, मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि एनडीए इंग्लिश में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस नहीं हैं क्योंकि इनके टॉपिक्स ऑलरेडी फिक्स्ड हैं, बहुत ज़्यादा चेंजेस भी नहीं होते हैं, तो ये काम आपका बेहद आसान हो जाता है। शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एनडीए इंग्लिश में आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है वर्ड मीनिंग। जी हाँ, हम बचपन से सीखते आ रहे हैं वर्ड मीनिंग्स और एनडीए एग्जाम में वर्ड मीनिंग्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। वर्ड मीनिंग्स के बेसिस पे ही आपको सिनोनिम्स करने होते हैं, सिमिलर वर्ड्स बताने होते हैं, एंटोनिम्स बताने होते हैं, कंफ्यूजिंग वर्ड्स कहें या पेयर्ड वर्ड्स कहें, उनमें आपको डिफरेंस बताना होता है। हालांकि ये सेक्शन लास्ट ईयर से ही ऐड हुआ है, लास्ट एनडीए एग्जाम से ही ऐड हुआ है, और ईडियम्स एंड फ्रेजेस अभी तक एग्जाम में ये तीन सेगमेंट आ रहे थे, synonyms, antonyms, idioms and phrases. एक एडिशनल सेक्शन और ऐड हो गया है जिसमें आपका कोई नुकसान नहीं है, फायदा ही फायदा है। अब वर्ड मीनिंग्स में सबसे इंपॉर्टेंट होता है, वर्ड्स तो हमने लर्न कर लिए, इन्हें एग्जाम तक कैसे याद रखें। घबराइए नहीं, मैं आपको जो ट्रिक्स देता हूं उसमें एग्जाम तक तो याद रहेगा, आपको लाइफ टाइम भी याद रहेगा, इसलिए बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। वोकैबुलरी का सबसे इंपॉर्टेंट फंडा है मेमोरी लिंकिंग टेक्निक। अगर आप मेमोरी लिंकिंग टेक्निक को फॉलो करते हैं, आप वर्ड्स को आसानी से लर्न कर सकते हैं। मैं आपको ये भी बता दूं कि वर्ड्स को लर्न करने के लिए आप सिंपली विजुअलाइजेशन बहुत जरूरी है। लाइक like, जितना आप वर्ड्स को विजुअलाइज करेंगे, सेंटेंसेस बनाएंगे, उतना ही बेहतर होगा। Revision is key to get success in NDA exam. Daily आप रिवीजन करते रहिए, जितने भी वर्ड्स आपने पढ़ लिए हैं उनको एक बार जरूर देखिए, विजुअलाइज करिए, आपको मीनिंग एग्जाम तक नहीं, एग्जाम के बाद भी आपको याद रहेगा, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। आपने मेरे बहुत सारे सेशंस अटेंड किए होंगे जिसमें मैंने वोकैबुलरी के ही सेशंस लिए हैं, आप उनको रेफर कर सकते हैं। बहुत सारा कंटेंट है वोकैबुलरी का, इसलिए घबराना नहीं है। आपकी जो सीरीज है, मतलब अबेट, एडमोनिश, एक्लिमेटाइज, बिल्कुल उसी सीरीज से आप चलते चले जाइए। आपको Centurion Defence Academy की बुक भी मिली होगी, ऑनलाइन सॉफ्ट कॉपी या फिर आपको हार्ड कॉपी के फॉर्म में आपको ज़रूर मिला होगा। जो हमारे ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं उनको हमने सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में भी दे रखी है। प्लीज़ एक बार वो वोकैबुलरी की लिस्ट ज़रूर याद कर लीजिएगा, रिवाइज कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाली है। देखिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की जो वर्ड्स हैं वो तो आपको नोन ऑलरेडी हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि कुछ नया क्या हो सकता है उसको भी रिवाइज जरूर करें। Revision is key to get success. So students, memory linking technique के बाद आता है सेगमेंट स्पॉटिंग एरर्स का। यूं तो स्पॉटिंग एरर्स में 10 में से 5 क्वेश्चंस स्टूडेंट्स जनरली कर लेते हैं। अगर उनका इंग्लिश कम्युनिकेशन रहा है तो वो 10 में से 5 जनरली कर ले जाते हैं। अभी तक के जितने भी हमारे स्पॉटिंग एरर के सेगमेंट्स रहे हैं उनमें आपने खुद भी महसूस किया होगा कि जो एरर्स होती है वो बहुत ज़्यादा हाई लेवल की नहीं होती है, बहुत ही बेसिक लेवल की एरर्स होती है। कई बार तो यूपीएससी ऐसी एरर्स पूछते हैं जिसमें आप सेंटेंस रीड करते ही आंसर दे देते हैं, तो इसमें बहुत डिफिकल्टी नहीं है। स्पॉटिंग एरर सेगमेंट में नाउन से लेकर के प्रीपोजिशन, इस प्रीपोजिशन में फिक्स्ड प्रीपोजिशन, साथ ही आपको ध्यान देना है कंजंक्शंस वाले सेगमेंट में, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट वाले सेगमेंट में और टेंसेस रिलेटेड स्पॉटिंग एरर्स। अगर आप इतने टॉपिक स्पॉटिंग एरर्स में कवर कर लेते हैं, आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि स्पॉटिंग एरर्स सॉल्व करते करते भी आप काफी एक्सपीरियंस डेवलप करते हैं। मैं एक आपको छोटा सा एग्जांपल देना चाहूंगा। अगर आपने 100 स्पॉटिंग एरर्स कर लिए हैं और माना कि आपके 100 में से कुछ ही सही हुए हैं, लेट सपोज 90 सही हुए हैं, 80 सही हुए हैं, तो कम से कम 80 नए रूल्स तो आप सीख गए। इसलिए डेली आप स्पॉटिंग एरर्स की एक्सरसाइज जरूर करिए। जब आप मैथमेटिक्स, साइंस और जीएस से थोड़ा सा सब्जेक्ट चेंज की तरफ जाएं तो स्पॉटिंग एरर्स के 2, 4, 5 सेंटेंस डेली सॉल्व करिए। इससे क्या होगा, आपकी जो रूल्स हैं वो रिकॉल हो जाएंगे और जो मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए ऑब्वियसली उनमें से ही आप स्पॉटिंग एरर्स पाएंगे। So this is about spotting errors. साथ ही मैं आपको एक बात और बता दूं कि स्पॉटिंग एरर्स के बाद रीडिंग स्किल्स, जो कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स का फेवरेट सेगमेंट रहा है, इसमें कोई डिफिकल्टी नहीं आती, क्योंकि the more you know a language the more you are expert into it. So there is no difficulty. Passage के लिए आप सिंपली अपनी रीडिंग स्किल्स को एनहांस करते रहिए। पैसेज के लिए आपको बस ये ध्यान देना है कि उसका जो कॉम्प्रिहेंशन पार्ट है, जो उसका मीनिंग है, ओवरऑल जो जिस्ट है, वो आपको समझ में आना चाहिए। तो जनरली पैसेज की जो थीम है एनडीए एग्जाम में वो बहुत टफ नहीं होती है। कभी कभी इकोनॉमी से रिलेटेड पैसेज होता है, एग्रीकल्चर से रिलेटेड पैसेज होता है, सोशल मीडिया या सोसाइटी से रिलेटेड पैसेज होता है। तो ऐसे कंटेंट्स की थोड़ी समझ आप अपनी डेवलप करिए और एक दो पैसेज द हिंदू एडिटोरियल का अगर आप पढ़ते रहते हैं तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। Habit is a very important thing, so habit development पे फोकस करिए। जंबल्ड सेंटेंसेस की बात करें तो अगर जिसका पैसेज इंपॉर्टेंट लेवल पे रेडी है, पैसेज को इंपॉर्टेंस आपने ऑलरेडी दे रखी है, तो जंबल्ड सेंटेंसेस में बेहद डिफिकल्टीज नहीं आती हैं क्योंकि वो पैसेज का ही एक सब सेक्शन है, तो आप आसानी से कर ले जाते हैं। मुझे जितने स्टूडेंट्स मिले हैं उन्होंने यही बताया है कि सर जंबल्ड सेंटेंसेस हमारे हमेशा सही होते हैं, कोई डिफिकल्टी नहीं आती है। और यूपीएससी एज सच बहुत लंबे लंबे जंबल्ड सेंटेंसेस नहीं पूछता है as compare to CDS exam. NDA में तो आपको आराम रहती ही है। सो स्टूडेंट्स, आप इन टिप्स को फॉलो करें और जो मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको बताए हैं उनको आप ज़रूर फॉलो करें और उनको रेडी करें। सभी को बेस्ट विशेस एंड अच्छे से तैयारी करिए और सफलता का परचम ज़रूर लहराइए। जय हिंद, जय भारत।
क्या आप भी प्रेस्टिजियस नेशनल डिफेंस एकेडमी में जाकर सेना में अधिकारी बनना चाहते हैं? क्या आप भी अपने कंधों पर सितारे देखना चाहते हैं? तो आपके पास दो ऑप्शंस है। या तो आप दूसरों की तरह केवल ऑनलाइन सोर्सेज फॉलो कर या गुमराह करने वाली कोचिंगों में पढ़कर अपने अटेम्प्ट्स को वेस्ट कर सकते हैं, पर आपके पास एक और ऑप्शन है और वो है Centurion Defence Academy. Centurion Defence Academy का NDA written plus SSB interview formula पर आधारित एकमात्र कोर्स जो कि आपको हेल्प करता है न सिर्फ एनडीए रिटन एग्जाम क्लियर करने में बल्कि एसएसबी इंटरव्यू क्लियर करने में भी। रक्षा क्षेत्र में ऑल इंडिया रैंक 1, 2, 3 जैसी टॉप रैंक देने वाला एकमात्र रक्षा संस्थान आपको ऑफिसर कैडर में अपना सुनहरा भविष्य बनाने का मौका दे रहा है। आज ही ज्वाइन करिए NDA written plus SSB interview के फॉर्मूला पर आधारित एकमात्र एनडीए कोर्स लखनऊ एवं देहरादून में।